दोस्तों, चारपाई की बाई की साइज़ और ज़रूरत के मुताबिक दो अलग अलग रंग की रस्सी लीजिए। पूरे ध्यान से देखना दोस्तों, देखिए पूरे ध्यान से देखना। आज हम बनाएंगे जंजीर वाली माई। आपकी तवज्जो चाहूँगा। देखिए दोस्तों, जो हमने रस्सी लपेटी है बाई की और उसके दो कोने हम किस तरह से ज्वाइंट करेंगे आपको तरीका बता रहा हूँ, लिहाजा पूरे ध्यान से देखना। हमको यहाँ पे गिरह नहीं लगाना है और क्या तरीका है आपको मैं बता रहा हूँ, आपकी तवज्जो चाहूँगा। देखिए दोस्तों, देखिए इस तरह से काट कर इस तरह से एक दूसरे से पिरो लेना है। देखिए आपका पूरा ध्यान मेरे हाथ की तरफ होना चाहिए। देखिए इस तरह से निकाल लेना है। देखिए और उसके बाद बल खोल कर ऐसे निकालना है जैसे मैं निकाल रहा हूँ। आपको पूरा ध्यान मेरे हाथ की तरफ रखिए। देखिए दोस्तों, इस तरह से निकाल लेना है। देखिए बल खोल कर इस तरह से निकाल लीजिए। देखिए पूरे ध्यान से देखना दोस्तों, आप ध्यान से देखिए दोस्तों। ज़रूरत के मुताबिक मजबूती के अनुसार आप पाँच, सात, दस रस्सी ले सकते हो बाई में। मजबूती के लिए आप ज़्यादा रस्सी भी ले सकते हो। देखिए दोस्तों, इस तरह से निकाल लेना है, बल खोल कर ऐसे निकाल लेंगे। देखिए हम इसमें गिरह नहीं लगाएंगे। देखिए और इसको इस तरह से निकालेंगे। अगर आपके पतली रस्सी है तो ज़्यादा रस्सियाँ लीजिए, और अगर आप मजबूती देना चाहते हो बाई में तो मोटाई करना चाहते हो तो ज़्यादा रस्सी लीजिए। देखिए आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरह खींच सकते हो, कुछ भी नहीं होगा उसको। देखिए इस तरह से बल खोल कर निकाल लेना है। पूरे ध्यान से देखना। देखिए आपकी पूरी तवज्जो चाहूँगा, आप मेरे हाथ की तरफ देखिए। देखिए मैं किस तरह से कर रहा हूँ। देखिए इस तरह से बल खोलकर रस्सी को निकाल लेना है। देखिए देखिए अब उस इधर भी ऐसा करेंगे, दोनों तरफ निकाल लेना है। ऐसे बल खोलकर इसको निकाल लेंगे इस तरह से। देखिए देखिए आपको खींच के बता दूं। देखिए देखिए, है ना, टाइट हो गया ना दोस्तों। देखिए इस तरह से कर लेना है बाद में। देखिए इस तरह से मूवमेंट होनी चाहिए। देखिए इसको काट के जला लेंगे और चिपका लेंगे इस तरह से। देखिए और उस तरफ भी हम ऐसा करेंगे, जलाकर चिपका लेंगे। इस तरह से जलाकर चिपका लेना है। देखिए इस तरह से चिपका लेना है। देखिए दोस्तों, दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए अभी मैं आपको खींच के बताता हूँ, ध्यान से देखना दोस्तों। देखिए हमारी बाई रेडी हो गई है। देखिए अब हम इसमें जंजीर वाले माई बनाएंगे। आवश्यकता अनुसार दो अलग-अलग रंग की रस्सी लीजिए। देखिए और सेंटर निकाल लेंगे ऐसे। देखिए आपकी तवज्जो चाहूँगा। देखिए दोस्तों इस तरह से सेंटर निकाल लेना है। उसके बाद क्या करेंगे पूरे ध्यान से देखना। सेंटर निकालने के बाद देखिए ये सेंटर इस तरह से निकालेंगे ऐसे। देखिए ऐसे निकाल लेना है। देखिए इस तरफ और उस तरफ दोनों तरफ निकाली रस्सी और उसके बाद लाल रंग की रस्सी है उसको हम इस तरह से गिरह लगा लेंगे। देखिए इस तरह से गिरह लगा लेना है। देखिए ऐसे एक हिस्सा इस तरफ और एक हिस्सा इस तरफ, दोनों तरफ रखेंगे समान हिस्सा। अब येलो रंग की रस्सी से गिरह लगाएंगे। देखिए दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हो तो ध्यान से देखिए दोस्तों। इस तरह से येलो रंग की रस्सी में भी हमने गिरह लगा ली है, दोनों को साथ में खींच लेंगे ऐसे। देखिए और दोनों रस्सियाँ एक हिस्सा इस तरफ करना है और एक हिस्सा इस तरफ कर देंगे। देखिए अब जो बाई का जो सेंटर में रस्सी है येलो, देखिए दोस्तों सेंटर से निकलना है ऐसे। हम शुरुआत करेंगे पिंक कलर की रस्सी से ऐसे। देखिए और उसके बाद ऐसे घुमाकर ऐसे निकालना है, इस तरह से निकाल लेना है। देखिए हमने पिंक कलर और येलो कलर की रस्सी ली है और इन दोनों की रस, इन दोनों रस्सियों की सहायता से जंजीर वाली माई कैसे बनाई जाती है वो आपको मैं तरीका बता रहा हूँ, पूरे ध्यान से देखना। उसके बाद अब लेंगे येलो रंग की रस्सी, दोनों को साथ में इस तरह से ले लेना है। देखिए, और सेंटर से ऐसे निकालना है। देखिए, और इस तरह से खींच लेंगे। देखिए, उसके बाद ऐसे निकालना है। देखिए, पूरे ध्यान से देखिए दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। इस तरह से खींच लेना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है, आपस में चिपका देना है इस तरह से। और एक हिस्सा इस तरफ कर देंगे और एक हिस्सा इस तरफ कर देंगे। देखिए, अब लेंगे हम पिंक कलर की रस्सी, दोनों रस्सी साथ में लेना है और उसके बाद बाई के सेंटर से निकलना है इस तरह से। आपका पूरा ध्यान मेरे उंगलियों तरफ होना चाहिए। देखिए, देखिए इस तरह से, और ऐसे निकाल लेंगे। दोनों रस्सियाँ साथ में लेना है, इस तरह से खींच लेना है और आपस में चिपका देना है ऐसे। और हम दो अलग-अलग हिस्से में कर देंगे इसको तब्दील। देखिए, अब उसके बाद येलो रंग की रस्सी लेंगे, पूरे ध्यान से देखना, सेंटर से निकालेंगे और देखिए इस तरह से। अब इस तरफ लेंगे ऐसे, देखिए, और चिपका देना है इस तरह से चिपका देना है। देखिए, और एक हिस्सा इस तरफ कर देंगे, एक हिस्सा उस तरफ कर देना है, इस तरह से चिपकाते रहना है। देखिए, अब पिंक कलर की रस्सी को लेंगे, ऐसे निकालना है। पूरे ध्यान से देखना दोस्तों। देखिए, इस तरह से आगे बढ़ते जाना है, बिना किसी हुक के हम ये जंजीर वाली माई बना रहे हैं। तो मुख्तलिफ रंग की रस्सी से हम माई बना रहे हैं, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी लगती है इस तरह की माई। देखिए दोस्तों, दोस्तों आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो, हस्तकला में आपको अभिरुचि है, ये सब काम सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों, वक्त निकालकर चैनल पर प्रसारित पुराने वीडियो अवश्य देखिए। आपको हर वीडियो में अलग अलग डिज़ाइन बनाकर बताई गई है। नए नए तरीके से चारपाई, कुर्सी, टेबल, सोफ़ा, झूला वगैरह वगैरह अलग अलग रंग की रस्सी से अलग अलग डिज़ाइन बनाकर बताया है। लिहाजा वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर प्रसारित पुराने वीडियो अवश्य देखिए। देखिए दोस्तों, इस तरह से निकाल लेना है। एक बार पिंक कलर की रस्सी से और एक बार येलो रंग की रस्सी से। इस तरह से हम इसमें माई बना रहे हैं। बहुत खूबसूरत लगती है इस तरह की माई। आप भी अवश्य ट्राई कीजिएगा। बहुत नायाब तरीका है दोस्तों। देखिए, इस तरह से चिपका देना है और इसको ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना। उम्मीद करता हूँ आपको ये काम पसंद आया होगा। देखिए दोस्तों, इस तरह से आगे बढ़ते जाना है। हमारी जो चारपाई की बाई है उसके मुताबिक इस तरह से आगे बढ़ते जाना है। देखिए, ऐसे बाई के मुताबिक माई बनाना है। देखिए, बारी बारी येलो और पिंक कलर की रस्सी इस तरह से निकालना है। देखिए, ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना और ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। इस तरह से निकाल लेना है। देखिए, और चिपका देना है ऐसे। देखिए, पूरे ध्यान से देखना दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, इस तरह से चिपका देना है ताकि जो बाई में रस्सी का इस्तेमाल किया है वो रस्सी दिखने ना पाए। देखिए देखिए दोस्तों, इस तरह से चिपका लेना है। देखिए देखिए, जो बाई है चारपाई की, उसकी साइज़ के मुताबिक आगे बढ़ते जाना है। इस तरह से देखिए, ऐसे निकाल लेना है और खींच लेना है ऐसे। देखिए दोस्तों, इसी तरह से आगे बढ़ते जाएंगे और हमारी खूबसूरत जंजीर वाली बाई बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए, पूरे ध्यान से देखना दोस्तों। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए। पहली बार चैनल पे आए हो और ये सब काम सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए देखिए इस तरह से ऐसे आपस में चिपका देना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और ज़्यादा लूज भी नहीं रखना। देखिए दोस्तों, अब हमारी माई तैयार हो चुकी है। देखिए, दो अलग-अलग रंग की रस्सी से हमने जंजीर वाली माई बनाकर बनाई। उम्मीद करता हूँ आपको ये काम पसंद आया होगा। अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो और ये सब काम सीखना चाहते हो और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आपको ये काम कैसा लगा अपना अभिप्राय जरूर देना। मैं आपके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी देता हूँ और आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, कमेंट करके बताना ये काम कैसा लगा। दोस्तों, अब अपने भाई को इजाज़त दीजिए। अब मुलाकात होगी अगले वीडियो में। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए dhantej hastkala kendra। जय हिंद।